नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी कहीं पर लोन के लिए अप्लाई कर रहे हो, जैसे कि किसी एप्लीकेशन से आप लोन ले रहे हो, वेबसाइट से आप लोन ले रहे हो, क्रेडिट कार्ड का लोन ले रहे हो या बैंक से लोन ले रहे हो, किसी भी तरह का आप लोन ले रहे हो और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है Enter Your Loan Purpose. तो ये क्या है, हम इसमें क्या भरें, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसे हिंदी में करके बताता हूँ। इसका हिंदी मीनिंग होता है अपने लोन की वजह जानिए, यानी कि आप लोन किस वजह से लेना चाहते हैं, कि आप क्या करना चाहते हैं ऐसा कि आपको लोन की ज़रूरत पड़ गई है, आपको यहाँ पे वो एंटर करना पड़ेगा। मान लीजिए कोई एप्लीकेशन है, मैं उससे पचास हज़ार का लोन ले रहा हूँ क्योंकि मुझे एक बाइक लेनी है, तो यहाँ पे अपना बाइक के बारे में लिखूँगा कि परचेजिंग बाइक या मैरिज, अगर मैं शादी करना चाहता हूँ तो मैरिज लिखूँगा, या मुझे कोई भी काम है तो मुझे वहाँ पे वो भरना पड़ेगा। जैसे कि मैं यहाँ पे अपनी कॉलेज की फ़ीस भरने के लिए किसी एप्लीकेशन से दस हज़ार रुपये का लोन ले रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं भरूँगा फॉर कॉलेज फीस। तो यहाँ पे मुझे सही से डालना पड़ेगा। अगर आप किसी और काम के लिए पैसे ले रहे हैं और यहाँ पे आप गलत भर देते हैं तो हो सकता है कि आपके ऊपर लीगल कार्रवाई की जा सकती है या कुछ भी हो सकता है, उसके ज़िम्मेदार आप ही होंगे। तो यहाँ पे आपको सही चीज़ डालनी पड़ेगी जिस Purpose से आप लोन ले रहे हैं, कि आपका उद्देश्य क्या है, आप क्या करना चाहते हैं उस लोन के पैसों से, तो आपको यहाँ पे ये बताना पड़ेगा। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।